Hello frnd, kaise ho aap sab log। Frnd, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह video आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है। फ्रेंड, अक्सर मेंबर जब अपना UAN number Activate करते हैं तो उनको एक एरर दिखाई देता है, member name और date of birth mismatch. Friend, आपको पता है ये एरर किस लिए आता है? फ्रेंड, इस एरर का क्या कारण होता है? जब आप अपना नाम और date of birth type करते हैं तो आपका नाम और date of birth PF से मैच नहीं होता है, इसीलिए आपको ये एरर दिखाई देता है। और जो आप डिटेल्स टाइप करते हो वो आधार कार्ड को देखकर टाइप करते हो, क्योंकि आधार कार्ड बाद में बनना स्टार्ट हुए हैं और PF में रजिस्ट्रेशन पहले हो चुका था, इसलिए मेंबर को पता नहीं था कि बाद में PF kyc में आधार भी लिंक करना पड़ेगा। लेकिन फ्रेंड, अब चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप ये नंबर Activate करते हैं और अगर आपको ये एरर आता है तो अपना सही नाम और date of birth कैसे पता करें जो हमारा PF में है, जिससे हमारा UAN number Activate हो जाए। चलिए फ्रेंड, video को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले हम गूगल पर I W portal E P F O type कर देंगे। उसके बाद यहाँ नीचे फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड, उसके बाद देखिए आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर फ्रेंड आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, एप्लीकेशन फॉर COC, इस पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम अपना UAN number और कैप्चा कोड टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ सिलेक्ट मेंबर आईडी पर क्लिक कर देंगे और अपनी कंपनी के आईडी को सिलेक्ट कर लेंगे। फ्रेंड, उसके बाद देखिए जो भी आपकी कंपनी ने आपकी डिटेल्स डाली है वो सारी यहाँ पर आ जाएगी, आपका नाम, date of birth भी। उसके बाद यहाँ पर आप अपना नाम और date of birth देखकर ये नंबर आसानी से Activate कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर EPFO ने एक ऑप्शन ऐड कर दिया है जिससे मेंबर अपनी PF डिटेल यहाँ पर चेक करके अपना UAN number आसानी से Activate कर ले। फ्रेंड, अगर आपका UAN number अब भी Activate ना हो तो आप चेक करना कि बैंक और पैन में हमारा नाम और date of birth क्या है। अगर उसमें सेम है तो फिर आप आधार में चेंज करा लो। उसके बाद आपका UAN number आसानी से Activate हो जाएगा, क्योंकि जब आप UAN number Activate करते हैं तो हमारे नंबर पर एक OTP send हो जाता है। उसके बाद OTP type करके हमारे नंबर पर नया पासवर्ड जनरेट हो जाता है और EPFO की तरफ से एक मैसेज भी आ जाता है कि पासवर्ड सक्सेसफुली। फ्रेंड, अगर आपको video अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Ashu Esi and PF Knowledge को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन भी, जिससे आपको आगे भी मेरी इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे। और फ्रेंड, अगर आपको ई एस आई या पी एफ़ में किसी भी काम में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेरी Mail Id आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।